इस Question में दिया गया है एक ट्रेन निन्यानवे किलोमीटर प्रति आवर की चाल से चल रही है, यदि ट्रेन 565 मीटर लंबी है तो 975 मीटर लंबा सुरंग को पार करने में से कितना समय लगेगा। तो भाई एक तो टोटल डिस्टेंस क्या होती है, स्पीड इनटू टाइम। अब यहाँ पर इसको टोटल डिस्टेंस कितनी कवर करनी पड़ेगी, खुद की लंबाई प्लस सुरंग की लंबाई। तो खुद की लंबाई कितनी है 565 प्लस सुरंग की लंबाई कितनी है 975, ये टोटल डिस्टेंस हो गई। इसकी स्पीड कितनी है 99 किलोमीटर पर आवर, लेकिन हमें क्या करना है, सेकंड में टाइम निकालना है और ये मीटर में दिया गया है तो इसको मीटर प्रति सेकंड में बदल लेता हूँ। मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए क्या करना पड़ेगा भाई, किलोमीटर से मीटर, छोटी यूनिट में तो छोटे से गुणा और बड़े से भाग, इंटू टाइम। ये टाइम ही निकालना है हमें कि कितना समय लगेगा, ठीक है। <clears throat> अब देखो 900 और 500 1400 और ये 140, तो ये हो गया 1540, 1540 यहाँ से काट दो, 9 से कितनी बार जाएगा 11 बार, 11 इंटू पाँच बटा दो इंटू टी, ये हो गया। अब 11 से इसको काट दो कितनी बार कटेगा 140 बार, 5 से काटोगे तो कितनी बार जाएगा 28 बार, तो टी बराबर क्या आ गया 28 इंटू दो, अट्ठाईस इंटू दो कितना होता है मेरा 56 सेकेंड मेरा सही आंसर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन दिया गया है ए आपके।